नमस्कार, Viral Haryana देख रहे हैं आप सब और मैं हूं आपके साथ रजत राणा। इस समय की बड़ी खबर, जी हां, दर्दनाक एक सड़क हादसा हुआ है दिल्ली चंडीगढ़ नेशनल हाईवे पर घरौंडा में और ओवरब्रिज पर यह दर्दनाक सड़क हादसा होता है। आप देख सकते हैं लाइव तस्वीरों में कि किस प्रकार से एक गाड़ी जो है कंटेनर के नीचे चली जाती है और मौके पर ही जो गाड़ी के चालक थे उनकी मौके पर मौत हो जाती है। फिलहाल लाइव तस्वीरें आप देख लीजिए कितना दर्दनाक ये हादसा है। पुलिस जो है वो मौके पर पहुंच चुकी है। फिलहाल आप नंबर देख सकते हैं HR 06 AN 0016। तो इस प्रकार आप देख लीजिए कितना ये दर्दनाक हादसा है। गाड़ी, बताया जा रहा है गाड़ी कंटेनर को ओवरटेक कर रही थी, जिसके बाद जो है ये ट्रक के बिल्कुल नीचे चली जाती है, कंटेनर के नीचे चली जाती है और स्पीड ज्यादा होने की वजह से जो है ये हादसा होता है। आप देख लीजिए गाड़ी को निकालने के लिए अब क्रेन मंगवा ली गई है, अब गाड़ी को निकाला जा रहा है। आप सभी से अपील ये रहेगी कि इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। कहा जा रहा है कि गाड़ी में एक महिला समेत 3 लोग सवार थे, जिनमें लगभग 34 वर्षीय चिराग जो कि पानीपत के बताए जा रहे हैं वो गाड़ी में थे, गाड़ी चला रहे थे, उनकी मौके पर ही मौत हो जाती है। फिलहाल जो चिराग की बॉडी है वो गाड़ी में ही फंसी हुई है, उसको निकालने का प्रयास भी यहां पर किया जाएगा। पुलिस मौके पर पहुंच चुकी है और जो 2 लोग थे एक महिला के साथ, तो उनको जो है गंभीर हालत में करनाल के कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज भेज दिया गया है। आप सभी से अपील यही है कि इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। आप देख सकते हैं किस प्रकार से यह दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है, काफी ज्यादा गंभीर, ये काफी ज्यादा बड़ा मामला है और देख सकते हैं किस प्रकार से गाड़ी जो है पूरी तरीके से क्षतिग्रस्त यहां पर हो चुकी है और किस प्रकार से गाड़ी के स्पेयर पार्ट्स जो है वो भी बिखरे पड़े हैं। पुलिस मौके पर है और फिलहाल दूसरी तरफ से आप देख सकते हैं जो अन्य वाहन चालक हैं उन्हें निकाला जा रहा है। जाम के हालात यहां पर हो गए हैं। अब क्रेन के माध्यम से गाड़ी को कंटेनर के नीचे से निकालने का प्रयास जो है वो किया जा रहा है। आप सभी से लगातार अपील है कि इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करते रहें। ये लाइव तस्वीरें इस समय हम आपको दिखा रहे हैं दिल्ली चंडीगढ़ नेशनल हाईवे से और दिल्ली चंडीगढ़ नेशनल हाईवे पर यह दर्दनाक सड़क हादसा यहां पर हुआ है और आप खुद देख सकते हैं कि कितना दर्दनाक ये सड़क हादसा है और गाड़ी किस प्रकार से कंटेनर के बिल्कुल नीचे जाके फंस चुकी है और गाड़ी जो है पूरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो चुकी है। जगह जगह खून आप देख सकते हैं बिखरा पड़ा है और जो लोग हैं वो भी आप खुद देख सकते हैं यहां पर वीडियो बनाते हुए भी नजर आ रहे हैं। आप सभी से अपील यही रहेगी कि इस खबर को ज्यादा से ज्यादा आप शेयर जरूर करते रहें। फिलहाल लाइव तस्वीरें एक और क्रेन अब यहां पर बुला ली गई है ताकि जो है इसको निकाला जा सके और जो यहां पर यातायात जो बाधित हो रहा है उसको सुचारू रूप से भी चलाया जा सके। आप देख सकते हैं लाइव तस्वीरें इस समय हम आपको दिल्ली चंडीगढ़ नेशनल हाईवे से बिल्कुल घरौंडा ओवरब्रिज से यहां पर दिखा रहे हैं। यहां पर जिस प्रकार से यह दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है आप खुद देख लीजिए कितना यह दर्दनाक सड़क हादसा है। मौके पर ही एक व्यक्ति जो कि 34 वर्षीय चिराग बताए जा रहे हैं, पानीपत के रहने वाले हैं, उनकी मौके पर ही मौत हो जाती है। आप सभी से लगातार जो है हम अपील करना चाहेंगे कि इस खबर को शेयर जरूर करते रहें। कंटेनर ड्राइवर मौके से फरार हो चुका है। फिलहाल आप देख सकते हैं गाड़ी को कंटेनर के नीचे से निकाल जरूर लिया गया है, बॉडी को जो है वो गाड़ी से निकाला जा रहा है। जो राहगीर हैं, अन्य वाहन चालक हैं, मौके पर जो लोग मौजूद हैं, उनकी मदद से अब डेड बॉडी को जो है बाहर निकाला जा रहा है। आप सभी से अपील यही रहेगी कि इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करते रहें। फिलहाल आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा दर्दनाक, जी हां, बहुत ज्यादा दर्दनाक ये सड़क हादसा है। और बताया जा रहा है कि ये जो गाड़ी थी एंडेवर गाड़ी बताई जा रही है, पानीपत के चिराग की ये गाड़ी है और जो कंटेनर है उसको ओवरटेक करते हुए ये दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है, जिसमें चिराग की मौके पर ही मौत हो जाती है। देख सकते हैं कितनी बुरी तरीके से जो गाड़ी है वो क्षतिग्रस्त हुई है। फिलहाल आप देख सकते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से ये गाड़ी क्षतिग्रस्त हुई है उससे देखने वालों की रूह भी कांप जाएगी। तो आप सबसे अपील यही रहेगी कि इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें।